नमस्ते, मैं हूं Shreyas Talpade और आज मैं यहां पे बैठा हूं the one and only the Pravin Tambe के साथ में। प्रवीण भाई, मैं आपसे पूछना चाहूंगा सिंपल से सवाल कि 41 की उम्र में, 41 की उम्र में डेब्यू कौन करता है, वो भी क्रिकेट जैसे स्पोर्ट में जहां पे यूजुअली कहते हैं कि 34-35 की उम्र में आपको रिटायर हो जाना चाहिए, अगर नहीं हुए तो लोग प्रेशर डालते हैं कि अभी रिटायर कर दो उम्र देख के। लेकिन आपने 41 की उम्र में डेब्यू किया आईपीएल में। कसम से जब मैंने भी देखा था टीवी पे और मैंने देखा इनको सबसे पहले खेलते हुए, तो मैं ये कौन है यार, ये कौन है? तो किसी ने बोला प्रवीण तांबे। बोला ये Kaun Pravin Tambe, ये तो बड़ा लग रहा है। And then I was told कि अरे इनकी उम्र 41 है। बोला 41? 41 में डेब्यू किया है ये बंदे ने, ये कौन बंदा है? तो कहाँ थे आप 41 की उम्र तक, आप कहाँ थे, क्या कर रहे थे और इतना टाइम क्यों लगा आपको? मतलब कितने साल से आप कोशिश कर रहे थे, स्ट्रगल कर रहे थे, या सडनली मतलब 40 में आपको लगा कि नहीं वापस क्रिकेट खेलता हूँ और आ जाता हूँ? क्या हुआ था आपके साथ, ये सब हम जानना चाहते हैं। लेकिन उससे पहले will go back to your childhood कि बचपन में ये शुरुआत, क्रिकेट की जो शुरुआत है, ये बचपन से हुई थी, कैसे हुई थी, कब हुई थी? सो प्लीज़ बताइए कि बचपन आपका कैसा था।
अ, बचपन से भी देखते आया था एक्चुअली पिताजी को खेलते हुए। पिताजी मेरे स्पोर्ट्स, यस, क्रिकेट खेलते थे, फुटबॉल खेलते थे, सब स्पोर्ट्स खेलते थे।
आपके फादर भी खेलते थे? क्रिकेट खेलते थे? ओह अच्छा।
या जस्ट उनको देखता था मैं, आते थे वो अपने गेम खेल के आते थे, बैग लेके आते थे, तो हाँ एक माइंड में वही था कि नहीं हम लोग, मुझे भी स्पोर्ट्समैन बनना है करके।
ओके।
तो वो उनको देख के एक्चुअली ये मेरी जर्नी शुरू हुई है।
ओके, तो उन-, वो क्रिकेट खेलते थे, फुटबॉल खेलते थे, तो आपको लगा कि मुझे भी खेलना चाहिए और वहाँ से आपने शुरू किया। तो आपने मतलब पहले से कोई कोचिंग एकेडमी थी या टेनिस क्रिकेट वगैरह ऐसा?
यस, यस, डेफिनेटली। नहीं नहीं, कुछ कोचिंग एकेडमी नहीं थी क्योंकि थोड़े घर के हालात ऐसे नहीं थे कि कोई एकेडमी ज्वाइन करे या कुछ। डैडी एक अकेले ही थे और, अ, वो उनको देखता था क्योंकि जॉब पे भी करते थे।
ओके।
एक्चुअली उनकी जर्नी भी बहुत काफ़ी है, मेरे से मिलती जुलती है क्योंकि वो पहले फाइबर ग्लास करके कंपनी थी, तो वो वहाँ से आते थे, कांच बीच लगती थी पैर में तो मम्मी वो कांच निकाल देती बैठती थी।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये मैंने सब देखा आंखों के सामने, तो ऐसे ही शुरू हुई एक्चुअली जर्नी।
ओके। ओके, तो टेनिस से, लेकिन ये, ये जो एक्चुअली जैसे हम लोग भी कहते हैं ना एक्टिंग में कि ये एक्टिंग का कीड़ा तेरे को कब काटा है यार, यू नो, तो वैसा ये क्रिकेट वाला कीड़ा आपको वो बचपन में काट लिया था और तभी से फिर आपने सोच लिया था कि बस मुझे क्रिकेट खेलना है।
यस, या
तो उसी वक्त, क्योंकि कई बार तो हम लोग सोच ही नहीं पाते और समझ नहीं पाते और डिसाइड नहीं कर पाते कि हमको करना क्या है, बट आपने बचपन में सोच लिया था मुझे बस रणजी खेलना है, ये आपका सपना था।
ये, ये मैंने कभी नहीं सोचा कि मुझे क्या गेम खेलना है, रणजी ट्रॉफी खेलना है या आईपीएल खेलना है, मुझे सिर्फ क्रिकेट खेलना है मुझे।
हम्म। हम्म।
और वो मैं जब भी ग्राउंड पे क्रिकेट खेलने जाता तो मैं सब कुछ भूलता था। मुझे अगर इंजरी रहेगी तो वो भी भूलता था मैं, कोई घर पे है मेरे लिए, कोई मेरे वेट करता है, कुछ भी नहीं। अगर फील्ड पे जाता तो मेरे सिर्फ खेलना है, उसमें मैं मग्न हो जाता था एक्चुअली में। मैं मुझे पता ही नहीं चलता था क्या चल रहा है आउट ऑफ दिस ग्राउंड के बाहर क्या चल रहा है करके। इनफैक्ट मैंने जब भी मैच खेली है तो मुझे पता ही नहीं चलता था कि पब्लिक है क्या कोई है, क्योंकि मैं इतना फोकस रहता था गेम में और मेरे परफॉर्मेंस करने में, तो मुझे कुछ यही नहीं लगता था।
तो वही आपकी दुनिया बन जाती थी।
यस यस
बट बचपन में आपने बाकी भी ऐसे कोई इंटरनेशनल मैचेस वगैरह कभी जाके देखे कि जिसके वजह से आपको लगा कि नहीं मुझे भी और खेलना है, इंडिया के लिए खेलना है या व्हाटएवर you know?
यस नहीं, मुझे एक्चुअली क्रिकेट खेलना है, वो मैं पहले ही बोला कि मेरे को क्रिकेट खेलना था सिर्फ। किसके लिए खेलना है क्या कुछ मेरे को पता नहीं था कि तभी कुछ दिमाग में नहीं आता था।
हम्म।
मगर डैडी मुझे लेके जाते थे, रणजी ट्रॉफी मैच देखने गए अभी वानखेड़े पे, डैडी का हाथ पकड़ के लेके गए। ऐसे नहीं कि वो देख के, मगर मुझे I don't know कि क्रिकेट की बात आती है तो मैं अभी कोई भी खेलता है तो मैं घुस जाता हूँ उसमें और मुझे खेलना है बस, यही दिमाग से अभी भी, अभी भी।
हम्म। हाँ, अभी भी? हाँ, मतलब चालू हो किधर भी गली वली तो
किसी भी हाँ गली में दो तीन बॉल जाके डालूंगा ही मैं।
हाँ। <laughs> बट ये जैसे कहते हैं ना कि हम मतलब खेलते तो हम लोग सभी बचपन में खेल रहे थे, लेकिन थोड़ा पढ़ाई वढ़ाई का भी चक्कर रहता था साथ में, तो आपका वो बैलेंस कैसे था? मतलब पढ़ाई में आप कैसे थे?
आ, मैं पढ़ाई में एकदम टॉप भी नहीं था क्योंकि डर था मम्मी का।
हम्म।
मम्मी बहुत स्ट्रिक्ट थी, मम्मी को पढ़ाई पहले थी, मम्मी को खेलना भी था मगर पढ़ाई भी था, तो वो दोनों का मैच हो गया क्योंकि डैडी स्पोर्ट्स में थे और मम्मी थोड़ी स्ट्रिक्ट थी, तो वो टाइमिंग था कि चार बजे के बाद ही जा सकते हो या पाँच बजे के बाद ही एक दो घंटा खेलने जा सकते हो, तो वो था, इसलिए वो बैलेंस हो गई।
हम्म। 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 लेकिन I am sure कि आप ऐसा कुछ मतलब टाइम वाइम मम्मी ने रखा होगा, लेकिन आप ऐसा कुछ मानते थे, ऐसा आपको देख के लगता नहीं है।
ऐसे थोड़ा चीटिंग करना पड़ता था, थोड़ा खेलना मैच है तो कोई सीटी मारता था नीचे से तो जाते थे चुपके से।
तो चीटिंग क्या करते थे आप, क्या बोलते थे?
कुछ नहीं, ऐसे ही बोलते थे कि कोई पढ़ाई करना है, फ्रेंड के पास जाना है तो उसके पास नोट्स है या ये करना है, और जाके ऐसे मैच भी खेलता था जाके, तो वो चीटिंग की है मैच खेलने के लिए।
हम्म। अच्छा, तो मैं क्योंकि जो किरदार मतलब मम्मी का किरदार जो फिल्म में भी निभाया है, तो वाइल वी वर शूटिंग तब पता चला कि मम्मी कितनी स्ट्रिक्ट थी, मतलब बड़े होने के बाद भी काफ़ी फटके पड़े हैं।
पड़े पड़े फटके पड़े, और मैं मुझे लगता है कि इन कभी सोचता हूँ तो अगर वो फटके नहीं पड़ते तो शायद मैं कभी आगे भी नहीं जा सकता, ऐसे लगता।
हाँ?
किधर जा रहा है? फिर से मैच?
किधर? संगमनेर फाइनल। ओ ये तो सुन सुन,
बस अभी इसी की कमी थी।
ये तो आई बाबा, ये तो ऑल द बेस्ट।
प्रवीण,
अरे आई
प्रवीण,
आले सगळं गाव उंडार.
प्रवीण,
प्रवीण क्या कर रहे हैं?
प्रवीण भाई, फिल्म में ना एक और बहुत इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है, ओके, वो कोई इंसान नहीं है, वो एक्चुअली एक गाड़ी है, ओके, एक ओमनी गाड़ी है। मतलब फिल्म में हमने देखा कि वो दोस्त लोग हमेशा यूज़ करते हैं जब मैच वैच के लिए जाते हैं, तो दोस्त सारे उसी गाड़ी में बैठ के जाते हैं। तो किसकी थी वो गाड़ी?
एक्चुअली उमेश मांजरेकर करके हमारे टीम में एक प्लेयर थे, तो उनको वो man of the match series मिली थी वो एक्चुअली मारुति वैन या गाड़ी मिली थी उमेश मांजरेकर को।
मैन ऑफ the series वो गाड़ी मिली थी।
और हमारे श्याम वागले जो मेरे दूसरे दोस्त थे वो हमेशा वो चलाते थे और हम लोग सब जगह मैच खेलने जाते थे।
हाँ। तो एक बात बताइए प्रवीण भाई कि वो गाड़ी में आप लोग गाड़ी मैच के लिए गाड़ी में बैठ के सारे जाते थे, कितने लोग अप्रोक्सीमेटली गाड़ी में एक साथ जाते थे?
तेरह चौदह जन रहते थे क्योंकि एक्चुअली तेरह चौदह लोग क्योंकि पाँच छः आगे बैठते थे, एक ड्राइवर चलाता था उसके तीन बगल में बैठ के तीन चार जन हम रहते थे और बाकी के जो है पीछे वैसे घुस के।
तेरह चौदह लोग। वो ड्राइवर के बगल में एक ही सीट होती है, उसमें तीन चार, मतलब ड्राइवर के लैप पे भी बैठ के कोई जाता था।
लैब ने एक्चुअली उसको एक स्क्वीज करते थे, वो एक्चुअली एक साइड जैसे रिक्शा ड्राइवर अभी रिक्शा चलाता है वैसे वो ओमनी चलाता था, हार्डली उसको ब्रेक मारने के लिए जगह मिलती थी, मगर वो एक्साइटमेंट जो एंजॉयमेंट था हम लोग ने वो वो एक डिफरेंट लेवल पे था। क्योंकि कैसे एक ही मैच नहीं खेलते थे हम, दिन में तीन चार मैच खेलते थे, तो ये जगह से वो जगह जाते थे मगर ऐसे ही जाते थे, मीन्स तीन चार आगे बाकी के सब पीछे, बैट्स बैग्स सब रहेंगे तो वो सब डाल के एक गाड़ी में हम लोग यहाँ वहाँ ट्रैवल करते थे।
और ये कौन सी टूर्नामेंट थी ऐसे कि जहाँ पे ओमनी गाड़ी मिली थी मैन ऑफ द सीरीज?
वो एक एक्चुअली
हम लोग जब खेलते थे तो हम लोग का मतलब जीतेंगे तो बॉल मिलेगा या ज़्यादा से ज़्यादा एक you know thumbs up या कुल्फी या ऐसा कुछ होता था। ये ओमनी गाड़ी वाली टूर्नामेंट्स कहाँ होती है?
ये विले पार्ले में बहुत बड़ी टूर्नामेंट होती है, वो सिर्फ मानसून में होती थी, मानसून में ही होती थी।
अच्छा, ओके ओके,
और ये सब जो बॉम्बे के बड़े प्लेयर टीम्स रहती थी वो पार्टिसिपेट करती थी उसमें।
सुपर सुपर। तो वो गाड़ी अभी भी है किसी के पास?
आ, मैं भी अगर रहेगी तो मैं ज़रूर खरीद लूँगा, क्योंकि मुझे पता नहीं, क्योंकि जैसे ही अभी उमेश मांजरेकर जी, यस यस, उनको ही पता।
वो उमेश जी उनकी गाड़ी थी ना, उनको पूछना पड़ेगा कि आपके पास अभी भी क्या वो गाड़ी आपने रखी है, बिकॉज इतनी इतनी हमारी फिल्म में जब हम लोग सीक्वेंसेस कर रहे थे इतना मज़ा आता था कि वो ओमनी में सब लोग हम लोग, और एक सीक्वेंस है जहाँ लोग बस उतर रहे हैं गाड़ी में से <laughs> कितने लोग उतरे।
वैसे होते थे एक्चुअली, वो फैक्ट था। अगर ऐसे फिल्म है मगर वो फैक्ट था, हम लोग इतने चौदह जन वो गाड़ी में जाते थे और यहाँ से वहाँ ट्रैवल करते ही थे।
शाम्या तूने इसे बिगाड़ के रखा है और तेरी वजह से ये क्रिकेट का पागल हुआ है। हाँ, ये गाड़ी को तो एक दिन आग लगा दूंगी, भंगार वाले के पास बेच के आऊंगी।
चल येतो.
उद्या जायचंय, जाना है मतलब जाना है।
अगं हो माझी आई, जाते.